वीडियो के अंदर मैं आपको Niftybees के ऊपर एक एक रेगुलर इनकम आप कैसे जनरेट कर सकते हो तो वो स्ट्रेटेजी बिल्कुल आपको प्रॉफिटेबल रहेगी। यहाँ पे आपको कभी लॉस नहीं होगा। आपको कुछ बेसिक रूल को आपको फॉलो करोगे तो बहुत अच्छा आप मुनाफा निकाल सकते हो। तो कुछ बेसिक रूल मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि यहाँ पे जो ये स्ट्रेटजी है वो एकदम हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल स्ट्रेटजी है और यहाँ पे सक्सेस होने के पीछे सबसे बड़ा रो, रोल है वो है रूल को फॉलो करना। आप यहाँ पे स्टॉक मार्केट के अंदर आप रेगुलर इनकम जनरेट करना चाहते हो तो आपको एक रूल को फॉलो करोगे तो बिल्कुल आपको प्रॉफिट जनरेट कर सकते हो। और मैं कोशिश करता हूँ कि कम से कम आपको बिल्कुल यहाँ पे प्रॉफिटेबल मिले, ऐसा नहीं कि आपको कभी लॉस हो जाए और यहाँ पे सेफ इन्वेस्टमेंट हो जाए। तो यहाँ पे जब भी आप बड़ी इन्वेस्टमेंट करते हो, आपकी कोई भी बिग इन्वेस्टमेंट रहती है तो आपको जो प्रॉफिट रहता है वो आपको रेगुलर मिलना चाहिए और कंसिस्टेंट मिलना चाहिए। आप क्या करते हो, मान के चलो कोई ऑप्शन में ट्रेडिंग करता है तो बहुत लोग बोलते हैं कि ऑप्शन में बहुत अच्छा पैसा बनता है, लेकिन आपका ऑप्शन में एक रिस्क रिवार्ड भी होता है, क्योंकि आपका जो कॉल पुट होते हैं वो जीरो भी हो सकते हैं। मतलब मान के चलो आपने एक लाख के कोई इन्वेस्टमेंट किया या दो लाख के इन्वेस्टमेंट किया तो वो अमाउंट आपका जीरो भी हो सकता है। सेकंड बात है कि आपका एक स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो तो वहाँ पे भी आपका रिस्क रहता है। आपके अगेंस्ट कोई जाता है, कोई फंडामेंटल स्टॉक के अंदर चेंज होते हैं तो वहाँ पे भी आपका रिस्क बहुत ज़्यादा बन सकता है। और स्टॉक पता है येस बैंक का शेयर आपको दो सौ रुपये के आसपास पर ट्रेडिंग कर रहा था, वो रात में दस रुपये और बीस रुपये के बीच में ट्रेडिंग कर रहा है। तो आप एक स्टॉक में भी इन्वेस्टमेंट करते हो, येस बैंक जैसे स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो या कोई भी अच्छे स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो तो एक रिस्क बना रहता है। और वहाँ पे हम हंड्रेड परसेंट नहीं बोल सकते कि वहाँ से जो पैसा बनेगा वो हंड्रेड परसेंट सेफ है। एक हमेशा रिस्क बना रहता है। आप लॉन्ग टर्म में भी इन्वेस्टमेंट करते हो तो ये फंडामेंटल कभी भी कंपनी के खराब हो सकते हैं। और आज के डेट में देख सकते हो, आज के डेट में जो स्टॉक के अंदर जो कंपटीशन चल रहा है इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा और एक एक सेक्टर में हजारों हजारों स्टॉक आ चुके हैं, तो उसके वजह से जो कंपटीशन है स्टॉक के अंदर बहुत ज़्यादा है। कभी भी स्टॉक के फंडामेंटल चेंज हो गए, चार्ट के चेंज हो गए, तो आपका जो कैपिटल लगा है बहुत अच्छा मुनाफा हो रहा है, वो आपका जीरो भी हो सकता है। बहुत सारी कंपनियां डूब भी गई है, स्कैम देखने को मिलता है, या ऐसे ऐसे बैंक में कोई सुनने में नहीं आ रहा होगा कि इतना बड़ा वहाँ पे कोई फ्रॉड लेके पैसा लेके जाएगा, एसबीआई जैसे बैंक के अंदर से पैसा लेके जाएगा, तो आप सोचिए छोटे मोटे कंपनियां उसकी क्या औकात है। इसकी वजह से आपको मैंने ये जो ईटीएफ के ऊपर एक जो स्ट्रैटेजी लेके आया, मैंने ईटीएफ के ऊपर क्यों लेके आया, ईटीएफ ये एक सेफ इन्वेस्टमेंट है, यहाँ पे आपको पैसा कहीं पर भी नहीं जाएगा और यहाँ से जो गिरावट का फायदा आप हमेशा उठा सकते हो। और ईटीएफ के अंदर मैं स्पेशली कौन सा ईटीएफ लेके आया, Niftybees लेके आया। Niftybees के बेसिक आपको जानकारी देना चाहता हूँ मैं आपको। Niftybees इंडिया का टॉप वन इंडेक्स है। टॉप वन इंडेक्स मतलब समझो कि इसके आगे इंडिया के अंदर कोई भी इंडेक्स आज के डेट में नहीं है। सेकंड बात है कि यहाँ पे जो इंडेक्स के ऊपर जो पैसा लगता है वो हंड्रेड परसेंट सेफ है और रेगुलर इनकम आप जनरेट कर सकते हो।
इंडेक्स कभी जीरो होने वाला नहीं है, छोटी मोटी गिरावट इंडेक्स के ऊपर आपको देखने को जरूर मिलेगी। तो ये चीज़ आपको नोट करना है, स्टॉक कभी जीरो हो सकता है लेकिन इंडेक्स कभी जीरो नहीं हो सकता। रही बात यहाँ पे मैंने ये बोला है कि ये सेफ इन्वेस्टमेंट रहेगा, यहाँ पर रिस्क एंड रिवार्ड नहीं के बराबर रहेगा, यहाँ पे हंड्रेड परसेंट आपको प्रॉफिट होगा ही होगा। रही बात हंड्रेड परसेंट मैं क्यों बोल रहा हूँ, उसके पीछे भी रीजन बहुत सारे हैं। ईटीएफ ये एक्सेस ट्रेडेड फंड है, मतलब आप एक इंडेक्स के ऊपर जो पैसा लगाते हो वो आपका पैसा स्टॉक टॉप टेन स्टॉक के अंदर लगता है। वैसे निफ्टी फिफ्टी के ऊपर पूरे स्टॉक में लगता है, लेकिन टॉप टेन इसलिए बोल रहा हूँ कि ज़्यादातर जो टॉप टेन शेयर है उसी के ऊपर इसका ज़्यादातर पैसा लगता है, बाकी जो फोर्टी स्टॉक है वो छोटे छोटे एक एक परसेंट या दो दो परसेंट का इन्वेस्टमेंट होता है। तो एक इंडेक्स है वहाँ पे आपको ऊपर जाते हुए जरूर मिलेगा, जब भी गिरावट मिलती है तो एक बाय ऑन डिप की कोशिश करो, जैसे आपको अच्छा खासा मुनाफा आप इसके अंदर से निकाल सकते हो। तो यहाँ पे जो स्ट्रैटेजी है वो बिल्कुल कैलकुलेटर के साथ बताऊंगा, कैलकुलेटर के साथ, क्योंकि आपको ये जो मैं फार्मूला बता रहा हूँ ये प्रैक्टिकल चीज़ मैं जो खुद करता हूँ वही आपको मैं शेयर करता हूँ हर वीडियो में। तो यहाँ पे चलेंगे, अभी आने वाले दिनों में आपको Niftybees के ऊपर कैसे रेगुलर इनकम करना है वो भी आपको मैं स्ट्रेटेजी प्रैक्टिकली बताता हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक इनिशियली इन्वेस्टमेंट लिया है, वो इनिशियली इन्वेस्टमेंट रहेगा ट्वेंटी फाइव लैक्स का। अभी बहुत लोग बोलेंगे कि मेरे पास तो ट्वेंटी लैक्स तो ट्वेंटी फाइव लैक्स तो है ही नहीं। ये मैं एग्रीगेट क्यों किया, क्योंकि एक Niftybees एक सेफ इन्वेस्टमेंट है और ये थोड़ा सा रिटर्न कम देता है, तो रिटर्न कम देता है तो यहाँ पे रिस्क भी कम है, तो आपको थोड़ा सा बड़ा इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। तो आप बोलेंगे कि ऑप्शन मार्केट में ट्वेंटी फाइव लैक्स में तो मैं करोड़ों कमा सकता हूँ। अरे भाई आप करोड़ों कमा सकते हो, लेकिन वहाँ पे रिस्क भी तो देखिए ना, रिस्क को देखिए, रिस्क को मैनेज है क्या नहीं है। वहाँ पे हंड्रेड परसेंट रिस्क लगा रहे हो तो वहाँ पे हंड्रेड परसेंट आपके पच्चीस लाख भी जा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे पच्चीस लाख लगाते हो जाने की उम्मीदें नहीं के बराबर है और आने की उम्मीद यहाँ पे हंड्रेड परसेंट है। तो यहाँ पे मैंने ट्वेंटी फाइव लाख लिया, इसको मैं डिवाइडेशन करता हूँ फाइव पार्ट्स में। फाइव पार्ट्स मतलब कितना हो गया, एक dividation is equal to five lakhs का इन्वेस्टमेंट हो जाएगा। ऐसे फाइव फाइव लैक्स को मैंने डिवाइडेशन किया फाइव पार्ट्स में। फाइव पार्ट्स में क्यों डिवाइडेशन किया, उसके पीछे भी एक बहुत ज़्यादा वजह है, क्योंकि हमके अंदर एक कोई भी इन्वेस्टमेंट करते हैं, मान के चलो आज Niftybees का रेट चल रहा है एक सौ अस्सी के आसपास रेट चल रहा है, तो जरूरी नहीं ना कि मैंने एक सौ अस्सी के भाव पे लिया वो एकदम मेरे बाइंग रेट से ऊपर ही जाएगा, ऐसे कोई मार्केट के अंदर तो है ही नहीं। कोई भी बड़ा इन्वेस्टर होगा तो वो भी इतना प्रेडिक्शन नहीं कर पाएगा कि एक सौ अस्सी के भाव पे लिया और बिल्कुल हमेशा उसका ऊपर ही जाता रहेगा, या एक तो नीचे आएगा या ऊपर जाएगा, दोनों प्रोबेबिलिटी मार्केट के अंदर बननी है और बनी रहती है। तो आपको यहाँ पे ये पांच डिवाइडेशन जरूर करना है। मैंने यहाँ ट्वेंटी फाइव लैक्स का इन्वेस्टमेंट किया, आप यहाँ पे ये स्ट्रेटेजी टेन लैक्स के साथ भी कंपेयर कर सकते हो। मैं यहाँ पे फाइव डिवाइडेशन किया, यहाँ पे भी आप फाइव डिवाइडेशन कर सकते हो। यहाँ पे फाइव डिवाइडेशन कितने आएंगे, टू टू लैक्स के आ जाएंगे। यहाँ पे आपको टू टू लैक्स की इनिशियली इन्वेस्टमेंट करना है। ओके, यहाँ पे आपको ये पांच डिवाइडेशन आ गए फाइव लैक्स तक, मतलब कितने परसेंट की गिरावट पे बाई करना है, ट्वेंटी फाइव लैक्स के साथ साथ करोगे तो यहाँ पे आपको फाइव फाइव लैक्स की डिवाइडेशन आ जाएगा। ओके, क्लियर समझ गए इतना? ओके, तो यहाँ पे आपको फाइव फाइव लैक्स की डिवाइडेशन करना है। तो चलेंगे अभी आपको क्या करना है वो प्रैक्टिकली आपको कैलकुलेटर के साथ समझाऊंगा। ट्वेंटी फाइव लैक्स का इन्वेस्टमेंट क्या बोला मैंने, फर्स्ट इन्वेस्टमेंट आपको फाइव लैक्स की करनी है और आप टेन लैक्स के साथ करते हो तो आपको इनिशियली टू लैक्स के साथ करना है। तो यहाँ से अभी रेगुलर इनकम कैसे जनरेट करेंगे वो मैं आपको कैलकुलेटर के साथ समझाऊंगा। मतलब पाँच लाख के बाइंग कितने, एक दो तीन चार पाँच, तो यहाँ पे आपको कितना रेट चल रहा है आज के डेट में निफ्टी बीच का, निफ्टी बीच का 180 के आसपास रेट चल रहा है। मतलब मान के चलो आज आप फाइव शेयर फाइव लैक्स की इनिशियली इन्वेस्टमेंट कर सकते हो 180 के रेट से। अभी जो लाइव रेट चल रहा था उसकी बता रहा हूँ, तो आपको ये लगभग लगभग अट्ठाईस सौ के आसपास के आ जाएगी, क्वांटिटी आ जाएगी। ओके, तो ये एक प्रोबेबिलिटी बन गई। अट्ठाईस सौ क्वांटिटी को आपको क्या करना है, अभी यहाँ पे जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट आपको कोई भी भाव पे करो, कोई देखने की जरूरत नहीं कि मैंने कौन से भाव पे लिया, कितना रेट चल रहा है, नहीं देखना है। फर्स्ट इन्वेस्टमेंट आपको जो भी सीएमपी रेट रहेगा वहाँ पे बाय करना है। तो अभी सीएमपी रेट एक सौ अस्सी के आसपास है, तो मैंने सीएमपी रेट एक सौ अस्सी का लिया है। तो अभी एक सौ अस्सी के भाव पे मेरे को कितना क्वांटिटी आ गया, अट्ठाईस सौ क्वांटिटी आ गया। तो आपको ये जब भी, भी आपके बाइंग रेट से तीन परसेंट ऊपर जाएगा तो आपको पोजीशन एग्जिट कर देनी है। क्लियर, यहाँ पे आपको ये बेसिक रूल को फॉलो करना है। तो यहाँ पे अट्ठाईस सौ क्वांटिटी का तीन परसेंट मतलब एक सौ अस्सी के भाव पे हमने लिया एक सौ अस्सी, वन एटी डिवाइडेड बाय यहाँ पे one eighty into three divided by three percent, मतलब यहाँ पे जो कम से कम पाँच रुपए की मूवमेंट आप इजीली पकड़ सकते हो। मतलब कितना हो गया, एक सौ अस्सी के भाव पे लिया तो आपको यहाँ से एक सौ अस्सी के भाव पे लिया तो पाँच रुपये हो रहे हैं। तो यहाँ पे अट्ठाईस सौ क्वांटिटी आई थी इंटू फाइव, मतलब आपको यहाँ पे चौदह हज़ार का प्रॉफिट इनिशियली यहाँ पे जो फर्स्ट इन्वेस्टमेंट है वहाँ पे आपको ये चौदह हज़ार का प्रॉफिट हो गया फर्स्ट इन्वेस्टमेंट पे। तो ये दो प्रोबेबिलिटी हो सकते हैं मार्केट के अंदर। यहाँ से जो भी आप रेट पे ले रहे हो, एक सौ अस्सी के भाव पे ले रहे हो, तो यहाँ से मार्केट तीन परसेंट ऊपर जाएगा या तीन परसेंट नीचे आएगा। तो नेक्स्ट बाइंग आपको कहाँ पे करनी है, तो जो फर्स्ट इन्वेस्टमेंट आपने एटी के भाव पे लिया वहां से आपका तीन परसेंट डाउन आता है, तो एक नेक्स्ट इन्वेस्टमेंट आपको वहां से भी ले लेनी है। मतलब नेक्स्ट इन्वेस्टमेंट कितने आ गए, एक सौ अस्सी के भाव पे आपने फर्स्ट इन्वेस्टमेंट कर दी, उसके बाद नेक्स्ट इन्वेस्टमेंट पाँच रुपए की गिरावट पे आ रहा है। क्योंकि पाँच रुपए गिरावट क्यों, क्योंकि मैंने यहाँ पे बोला तीन परसेंट नीचे आएगा तब आपको नेक्स्ट बाइंग करना है। तो यहाँ से तीन परसेंट कितने के भाव पे आएगा, यहाँ पे वन सेवेंटी फाइव के रेट पे आ रहा है। वन सेवेंटी फाइव पे का आपको क्या करना है, सेम पाँच लाख की बाइंग करना है। तो यहाँ पे कितने की आएगी, सेम पाँच लाख की बाइंग करनी है तो 175 के भाव पे आपको कितना क्वांटिटी मिलेगा वो भी मैं बताना चाहता हूँ। यहाँ पे 175, तो यहाँ पे 2850 के आसपास यहाँ पे क्वांटिटी आ रही है, यहाँ पे 2850। तो आपको क्या करना है, मान के चलो फर्स्ट इन्वेस्टमेंट 180 के भाव पे किया, यहाँ पे वो तीन परसेंट ऊपर नहीं गया तो आपकी पोजीशन क्या हो गई, इसमें ब्लॉक हो गई, आप एग्जिट नहीं कर पाए। उसके बाद क्या हो गया, 180 के ऊपर नहीं गया, वो 185 नहीं गया और वो 175 आ गया, तीन परसेंट डाउन आ गया। तो आपको यहाँ पे 170 भाव पे लिया है, उसको यहाँ पे पाँच लाख की बाइंग कर देना। पाँच लाख में कितनी क्वांटिटी आ गई, यहाँ पे आपको 2850 के आसपास क्वांटिटी आ गई। फर्स्ट आपकी कितनी 2800 क्वांटिटी आ गई थी फाइव लाख की। सेम रूल आपको टेन लैक्स का भी फॉलो करना है, सेम रूल आपको फाइव लैक्स का साथ भी कर सकते हो। यहाँ पे अभी बहुत लोग बोलेंगे हमारे पास तो 25 लाख नहीं है तो हम यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कैसे करें। मैंने ये बोला है कि यहाँ पे इनिशियली स्टार्ट करना जरूरी है, जरूरी नहीं कि आपके पास इतनी कैपिटल हो। और बहुत से लोगों के पास एक सेफ इन्वेस्टमेंट करना है तो पैसे वाले की कोई कमी नहीं है, बहुत लोग पैसे वाले भी है, ऐसा कोई जरूरी नहीं कि मैंने जो यहाँ पे पच्चीस लाख बोले उससे ज़्यादा भी लोग होंगे, हो सके किसी के पास पचास लाख भी होगी इन्वेस्टमेंट, तो वो सेफ इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, अपने रिस्क को कम करना चाहते हो, रेगुलर इनकम करना चाहते हो, तो ये स्ट्रेटजी जरूर अप्लाई कर सकते हो आप। तो यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं है कि किसी के पास एक लाख है तो वो यहाँ पे इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकता, एक लाख भी है तो भी आप बीस हज़ार के इनिशियली इन्वेस्टमेंट के साथ स्टार्ट कर सकते हो। रेगुलर इनकम जनरेट करना है तो आपको प्रॉफिट कम मिलेगा, लेकिन जिसको अच्छा लाख एक लाख का प्रॉफिट चाहिए तो मैंने एग्रीगेट ट्वेंटी फाइव लाख का एक एक इन्वेस्टमेंट बताया है।
पे आपकी दो बाइंग हो गई, फर्स्ट बाइंग आपके 180 के भाव पे हो गई, सेकंड बाइंग आपके 175 के भाव पे हो गई, तो तीन परसेंट डाउन पे आपकी सेकंड बाइंग हो गई। तो यहाँ से आपकी एक प्रोबेबिलिटी बनती है मार्केट फिर तीन परसेंट ऊपर जाएगा या तीन परसेंट नीचे आएगा। तो यहाँ से आपको क्या करना है, फर्स्ट बाइंग जो आपने 180 के भाव पे लिया और सेकंड बाइंग आपने 170 भाव पे लिया है, तो वहाँ पे जो 175 का रेट है वहाँ से तीन परसेंट ऊपर जाए तो अपनी पोजीशन एग्जिट करनी है। जो 180 के भाव पे लिया है उसको सेम टू सेम रखना है, उसको एग्जिट नहीं करना है। ऐसे नहीं सोचना कि ये तीन परसेंट ऊपर गया तो इसको भी ऊपर वाले को भाव को भी मैं काट देता हूँ, ऐसे नहीं करना। जो 170 के रेट पे लिया है उसको आपको पोजीशन एग्जिट करना है। कब एग्जिट करना है, तीन परसेंट ऊपर जाएगा तब एग्जिट करना है। रही बात अभी जो 180 के भाव पे लिया है उसको जब तक वो तीन परसेंट आपके बाइंग रेट से ऊपर नहीं जाता तब तक आपको पोजीशन को स्क्वायर अप नहीं करनी है। भले ही कुछ भी हो जाए, कितना भी दिन लग जाए, आपको पोजीशन एग्जिट करना नहीं है। आपको यहाँ पे लॉस बुक करके निकलना नहीं है, क्योंकि यहाँ पे जो है वो भी को सेफ इन्वेस्टमेंट है और आपका जो पैसा लग रहा है कोई एक पर्टिकुलर स्टॉक के ऊपर नहीं लग रहा है, एक डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो के अंदर लग रहा है और एक इंडेक्स के ऊपर पैसा लग रहा है और इंडेक्स कभी जीरो होने वाला नहीं है, यह ध्यान में रखना है। और इंडिया का नंबर वन इंडेक्स निफ्टी फिफ्टी है और आपका जो पैसा लग रहा है वो निफ्टी फिफ्टी के ऊपर लग रहा है। तो यहाँ पे जब तक वो 180 के ऊपर वो तीन परसेंट ऊपर नहीं जाता तब तक आपको पोजीशन एग्जिट नहीं करनी है और जो 170 भाव पे सेकंड बाइंग करनी है उसको भी तीन परसेंट पे एग्जिट कर देना है। तो यहाँ से 180 के भाव पे जब 185 जाएगा तब आपको पोजीशन उसको एग्जिट करनी है, स्क्वायर अप करनी है। थर्ड आप प्रोबेबिलिटी हो सकती है कि 180 भाव पे आपकी फर्स्ट बाइंग हो गई, 175 पे आपने फाइव लाख की बाइंग की। अभी थर्ड बाइंग कब करना है? थर्ड बाइंग आपको मान के चलो ये भी पोजीशन आपकी फंस गई तीन परसेंट वाली, ये भी पोजीशन फंस गई आपकी तीन परसेंट वाली, तो 170 के बाद आपको 175 डिवाइडेशन बाय यहाँ पे हम करेंगे तीन परसेंट का डिवाइडेशन करेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे तीन परसेंट कितना निकल के आ रहा है, पाँच रुपये पच्चीस पैसे के आसपास निकल के आ रहा है। तो जब भी वो पाँच रुपये पच्चीस पैसे नीचे आएगा तब हमको बाइंग करना है। तो यहाँ पे 170 के आसपास नेक्स्ट बाइंग आ रही है, तो 170 के आसपास आती है तो वहाँ पे भी आपको पाँच लाख की बाइंग करना है। अभी पाँच लाख की बाइंग के रेट कितने आ रहे हैं वो भी बता रहा हूँ। यहाँ पे 170 के भाव पे यहाँ पे लगभग लगभग तीन हज़ार के आसपास आपको क्वांटिटी आ रही है। तो तीन हज़ार के रेट पे अभी आपको तीन हज़ार क्वांटिटी आ गई। यहाँ पे आपकी इनिशियल इन्वेस्टमेंट 180 के भाव पे हुआ था, सेकंड बाइंग आपके 175 पे और यहाँ पे 170 के भाव पे आपके पास तीन तीन परसेंट की गिरावट पे आपने बाइंग करते गए। अभी क्या करना है, यहाँ से यहाँ पे नेक्स्ट प्रोबेबिलिटी हो सकती है जो 170 के भाव पे लिया वो तीन परसेंट ऊपर जाएगा या यहाँ से तीन परसेंट नीचे आएगा। तो हो सके वो तीन परसेंट ऊपर चला गया तो 170 के भाव पे वो 175 चला गया, तो आपको ओनली यहाँ पे जो लेटेस्ट बाइंग किया था उसको ही एग्जिट करना है। रही बात यहाँ पे आपको नोट करके रखना पड़ेगा, ऐसे आपको याद नहीं रहेगा कि मेरी बाइंग क्या है और मैंने कितने कितने परसेंट पे डाउन पे बाई किया है। तो एक नोट पैड बनाइए, नोट पैड के ऊपर आपको ये प्रैक्टिस करना पड़ेगा। जब मैं ये प्रैक्टिकली आपको समझा रहा हूँ तो आपको एक नोट पैड बनाने में क्या दिक्कत आ रही है जब इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट कर रहे हो। तो यहाँ पे नोट पैड करिए, तीन तीन परसेंट गिरावट पे जो जो बाइंग किया आपने, क्या क्या भाव पे बाइंग किया उसको नोट करके रखिए और जो जो बाइंग नीचे से करते हो उसको तीन तीन परसेंट एग्जिट पे करना है। क्यों एग्जिट पे करना है वो आपको मैं बताना चाहता हूँ। क्यों?
क्योंकि मान के चलो 180 के भाव पे लिया, 175 पे भाव पे लिया, 170 के भाव पे लिया, 170 वाला आपने 3% मतलब 170 भाव पे एग्जिट कर दिया, 175 को 180 भाव पे एग्जिट कर दिया और 180 वाले को 185 के भाव पे एग्जिट कर दिया। क्योंकि मार्केट के अंदर आपको भी नहीं पता ना कि कितना ऊपर जाने वाला है, मार्केट निफ्टी कितना भी ऊपर जा सकता है और नीचे आने के चांसेस बहुत कम होते हैं। उसकी वजह से क्या करो, उतने भाव पे आपको क्या करना है, नोट करके रखना है। एकदम से बड़ी मूवमेंट आ गई, कभी कभी गैप अप ओपनिंग हो जाता है, तो गैप अप ओपनिंग में आपको एक ईजिली आपको तीन परसेंट का मूवमेंट आपको दे सकता है। और निफ्टी भी आजकल बहुत ज़्यादा वोलेटिलिटी रहता है, बहुत अच्छा इंडेक्स भी है, तो आपको जो वोलेटिलिटी का फायदा है gap up opening gap down opening का, तो वही एकदम ईजी तरीके से मिल सकता है। तो कभी कभी आपको महीने के अंदर, मैं एग्रीगेट बताता हूँ, महीने के अंदर आपको पाँच से लेकर छः टाइम्स तक आपको ऐसा मौका जरूर मिलेगा, वो तीन परसेंट डाउन आया और तीन परसेंट ऊपर गया है। तो एक एग्रीगेट में अमाउंट यहाँ पे जो मैं एग्रीगेट किया तीन हज़ार क्वान्टिटी के साथ मैंने यहाँ पे एग्रीगेट किया और यहाँ से पाँच रुपये की मूवमेंट भी पकड़ लिया, तो वन टाइम पे आपको पंद्रह हज़ार का प्रॉफिट ईजीली हो जाएगा। रही बात यहाँ पे महीने में कितने ट्रेडिंग सेशन होते हैं, तो महीने में कम से कम बाईस ट्रेडिंग सेशन होते हैं। तो बाईस ट्रेडिंग सेशन में हर बार तीन परसेंट की मूवमेंट, तीन परसेंट डाउन, तीन परसेंट ऊपर, तीन परसेंट डाउन, तीन परसेंट ऊपर, तो एग्रीगेट आप तीन तीन परसेंट की मूवमेंट को आप महीने में कम से कम चार से पाँच बार या छः बार आराम से पकड़ सकते हो। मैं पंद्रह गुनीला तीन मतलब पंद्रह गुनीला छः बार भी पकड़ता हूँ, छः ट्रेडिंग सेशन भी सही से आपने पकड़ लिया तो फिफ्टीन इंटू सिक्स मतलब नाइन्टी थाउजेंड के करीब प्रॉफिट होता है। मैं एग्रीगेट वन लाख का प्रॉफिट यहाँ पे पकड़ लेता हूँ, आप ईजीली वन लाख का प्रॉफिट निकाल सकते हो। तो रही बात यहाँ पे बहुत लोग बोलेंगे कि हमने जो टॉप लिया उसको कब एग्जिट करेंगे, जब तक आपके बाइंग रेट से थ्री परसेंट ऊपर नहीं जाता तब तक आपको एग्जिट नहीं करना है। मार्केट के अंदर गिरावट पे आप बाय करते जाना है, जो भी नीचे वाली बाइंग होती है उसको एग्जिट आप स्पेयर अप करते जाना है, आपको अपने कैश को फ्री करते जाना है। जैसे जैसे कैश को फ्री करोगे तो आपको लेने का बहुत ज़्यादा मौका मिलेगा। रही बात यहाँ पे तीन परसेंट के ऊपर, तीन परसेंट के नीचे, तीन परसेंट के नीचे, ऐसा कभी नहीं होगा कि पूरी की पूरी अमाउंट आपकी ब्लॉक हो गई, ऐसा कभी नहीं हो सकता। और मार्केट के अंदर अभी एक ही बार ऐसे हुआ है, बारह साल बाद एक बार ऐसे हुआ जो कोरोना के बीच में मार्केट के अंदर जो फोर्टी परसेंट का क्रैश आया था, वो भी करेक्शन, इतना बड़ा करेक्शन भी आने के लिए मार्केट एक बार रिट्रेस जरूर किया था। ऐसे सडनली ड्रॉप आउट नहीं हुआ था मार्केट के अंदर, मार्केट कभी भी ऐसा सडनली क्रैश नहीं होता, खास करके इंडेक्स। ये कोई स्टॉक के ऊपर पैसा नहीं लग रहा है आपका, ये ध्यान में रखिए। एक स्टॉक क्रैश हो सकता है, एक स्टॉक पचास परसेंट भी डाउन हो सकता है एक दिन में, एक स्टॉक हंड्रेड परसेंट भी बढ़ सकता है, एक स्टॉक हंड्रेड परसेंट भी ऊपर जा सकता है। लेकिन इंडेक्स में आपको अभी कभी भी ऐसा मौका नहीं मिलेगा कि ये इंडेक्स आपको हंड्रेड परसेंट क्रैश होते हुए मिलेगा, ऐसा कभी आपको जिंदगी में देखने को नहीं मिलेगा। रही बात यहाँ पे एक सेफ इन्वेस्टमेंट है और मैं बड़ा अमाउंट इसलिए लिया क्योंकि यहाँ पे जो इंडेक्स है वो थोड़ा सा मूवमेंट कम करते हैं। पिछले वाले वीडियो में मैंने काफ़ी समझाने की कोशिश किया था कि आपको रेगुलर इनकम कैसे जनरेट करना है और मैंने उसके जो क्वेरी थे उसको सॉल्व करने की इस वीडियो में जरूर कोशिश किया और अच्छे से अच्छा एनालिसिस करने की जरूर कोशिश कर रहा हूँ। तो यहाँ पे आपको क्लियर समझ गया होगा कि ये स्ट्रेटेजी को कैसे फॉलो करना है। रही बात यहाँ पे इनकम टैक्स की, तो यहाँ पे आपको इनकम टैक्स देना पड़ेगा।
आपका लेके यहाँ से इनकम करते हो, 10 लाख से ज़्यादा प्रॉफिट जनरेट करते हो तो आपको टैक्स के अंदर आते हो तो आपको टैक्स देना पड़ेगा। रही बात यहाँ पे ब्रोकरेज प्लान की, तो ब्रोकरेज के लिए आपको मान के चलो Zerodha अप्लाई करते हो या Zerodha के साथ ट्रेडिंग करते हो तो आपके जो ब्रोकरेज है वो Niftybees के ऊपर देने पड़ेंगे। आपको एक्स्ट्रा ब्रोकरेज यहाँ पे देने की जरूरत नहीं है। एकदम रेगुलर आपको यहाँ पे जो ब्रोकरेज प्लान है वही ब्रोकरेज यहाँ पे लगेंगे। जो टैक्सेस है गवर्नमेंट के वो आपको पेड करने पड़ेंगे। मान के चलो आप सालाना यहाँ से 10 लाख का प्रॉफिट निकालते हो तो 10 लाख के ऊपर जो भी गवर्नमेंट के टैक्सेस है वो आपको और इनकम टैक्स के जो रूल के अंदर आते हो वो आपको पेड करना पड़ेगा। रही बात इस स्ट्रैटेजी के ऊपर, तो ये स्ट्रैटेजी बिल्कुल आपको रेगुलर इनकम कैसे जनरेट करना है समझ गए होंगे। अभी बहुत लोगों के क्वेरी में यहाँ पे सॉल्व करने की जरूर कोशिश करता हूँ। सबसे बड़ा सवाल कौन, सबसे बड़ा सवाल आएगा लोगों के बीच में कि हमारा यहाँ पे 25 लाख का इन्वेस्टमेंट नहीं है तो हम यहाँ पे 1 लाख कैसे जनरेट करें। तो ये एक मैंने एग्रीगेट अमाउंट 25 लाख का लिया है ताकि एक सेफ इन्वेस्टमेंट के साथ मंथली आप 1 लाख कमा सके। 1 लाख कोई छोटी अमाउंट नहीं होती। 25 लाख के साथ 1 लाख मंथली निकालने के लिए आपको ये 25 लाख की इन्वेस्टमेंट जरूर करना पड़ेगा। आपके पास 1 लाख का भी कैपिटल है तो 5 डिवाइडेशन के साथ 20-20 के के साथ आप इन्वेस्टमेंट यहाँ पे भी स्टार्ट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। रही बात यहाँ पे जो मैंने 25 लाख का जो इन्वेस्टमेंट बताया, ये थ्री थ्री परसेंट डाउन पे आपको बाय करते जाना है। आपके बाइंग रेट से नीचे वाले बाइंग रेट से जब भी वो तीन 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 परसेंट ऊपर जाता है तो आपको यहाँ पे बाइंग करते जाना है। रही बात आपकी पूरी पोजीशन एग्जिट करने के बाद आपको नेक्स्ट बाइंग कब करना है। मान के चलो आज आपने पोजीशन ली 180 के भाव पे और कल ही वो 85 चला गया, एग्जांपल बता रहा हूँ, 185 चला गया तो सेम डे में आपने पोजीशन एग्जिट कर दी, उस दिन आपको पोजीशन नहीं लेनी है। नेक्स्ट डे में जो भी बाइंग रेट रहेगा 186 रहे या 187 रहे, जो भी रेट रहेगा वहां पे आपको सीएमपी रेट से बाय करते जाना है। जब भी आप रेट से जो भी रेट रहे, मतलब मान के चलो आज आपने 185 के भाव पे पूरी पोजीशन एग्जिट कर ली, उसके बाद नेक्स्ट डे में आपको जो भी रेट रहेगा वहां पे आपको फर्स्ट बाइंग करना ही करना है। उस टाइम पे आपको ये देखना नहीं कि मार्केट ऊपर गया वो नीचे आएगा तब मैं बाइंग करूंगा, ये चीज़ नहीं फॉलो करना है, क्योंकि यहाँ पे आपको रेगुलर इनकम जनरेट करने के लिए आपको ये पोजीशन स्टैंडिंग हमेशा होनी चाहिए, तभी आपकी एक इनकम बनेगी। आप मान के चलो 180 भाव पे आपने लिया और वो एग्जिट कर दिया, उसके बाद सोचोगे कि वो जब तक मेरे 180 भाव पे वो 3% डाउन नहीं आता तब तक मैं बाई नहीं करूंगा, ये बिल्कुल नहीं करना है। 180 के भाव पे आपने एग्जिट कर दिया, नेक्स्ट दिन वो 187 के भाव पे ओपन हुआ, तब वहाँ पे अपनी पोजीशन बाइंग कर देनी है। बाइंग करने के बाद 3% डाउन आता है तब अपनी पोजीशन वहाँ पे और 5 लाख की ऐड कर सकते हो। इस फार्मूले के साथ चलना है। रही बात यहाँ पे स्क्वायर आपकी पोजीशन, स्क्वायर आप कैसे करना है, 180 के 7 पे भाव पे आपने बाइंग किया, उसके बाद तो 3% डाउन आता है तो वहाँ पे पोजीशन ऐड करनी है और वहाँ पे आपको ऐड करते जाना है। 187 के जो टॉप पे भाव लिया उसको 3% जब तक नहीं जाता है तब तक आपको पोजीशन एग्जिट नहीं करना है। रही बात यहाँ पे आपको कोई भी इंडिकेटर का यूज नहीं करना है, कोई भी स्ट्रैटेजी को यूज नहीं करना है। रेगुलर इनकम जनरेट करने के लिए इसी स्ट्रैटेजी को आपको फॉलो करना है। रही बात यहाँ पे आपको महीने में कम से कम 6 टू 7 टाइम्स आपको ऐसा मौका मिलेगा, जब भी आपके बाइंग रेट से 3% या 4% ऐसे जाता है तो अपने को तीन परसेंट ही लेना है, तो तीन परसेंट में आप इजीली महीने के फाइव टाइम्स तो आपको मौका मिलेगा ही मिलेगा, तो आप रेगुलर इनकम यहाँ पे जनरेट कर सकते हो। रही बात यहाँ पे किसी महीने में आपको प्रॉफिट नहीं मिला तो आपको कोई घबराने की जरूरत नहीं है, नेक्स्ट महीने में आपको एकदम से प्रॉफिट मिलेगा, क्योंकि हो सके मार्केट ऐसे डाउन ट्रेंड में इस महीने में चल रहा है, नेक्स्ट महीने वो रिकवर होने की जरूर कोशिश करेगा। अभी लेटेस्ट में देख सकते हो लास्ट टू मंथ्स के अंदर मार्केट अभी डाउन ट्रेंड में है, तो कुछ दिन तक डाउन ट्रेंड में रहेगा। अभी यहाँ पे देख सकते हो निफ्टी ने अठारह हज़ार आठ सौ का हाई लगाया था, अठारह हज़ार चार सौ का हाई लगाया था, वहां से मार्केट अभी सोलह हज़ार तक आ गई थी। तो मार्केट ऐसे डायरेक्ट सोलह हज़ार तक तो आई नहीं है, मार्केट के अंदर अठारह हज़ार से फिर निफ्टी सत्रह हज़ार तक आई, सत्रह हज़ार से फिर सत्रह हज़ार पाँच सौ गई, तो सत्रह हज़ार के बाद फिर सोलह हज़ार पाँच सौ आई, सोलह हज़ार पाँच सौ के बाद फिर वो सत्रह हज़ार गई। तो ये जो, जो गैप है वो गैप को आप फिल करके Niftybees से प्रॉफिट जनरेट कर सकते हो, उतार चढ़ाव का फायदा आप इजीली ले सकते हो। बिल्कुल इस वीडियो के अंदर जो स्ट्रैटेजी बनाया बिल्कुल रेगुलर इनकम है, प्लीज इसको रूल को फॉलो करिए, और जो इस रूल को फॉलो नहीं करेगा तो ये स्ट्रैटेजी के साथ आपको प्रॉफिट नहीं होगा। आप सोचोगे कि मैं बल्क अमाउंट में एक साथ पूरा का पूरा कैपिटल पच्चीस लाख का लगा देता हूं और मुझे बाइंग रेट से जब भी जाएगा तो एग्जिट करूंगा, ऐसे में आप फंस सकते हो, उतार चढ़ाव का आपको फायदा नहीं मिलेगा। तो रेगुलर इनकम चाहिए तो आपको बाय ऑन डिप करने की कोशिश करिए, एक स्टेबल इनकम चाहिए तो बाय ऑन डिप करिए, हंड्रेड परसेंट आपको प्रॉफिट मिलेगा। उम्मीद करता हूं इस वीडियो के अंदर जो भी जानकारी दिया रेगुलर इनकम बनाने के लिए बिल्कुल प्रॉफिटेबल स्ट्रैटेजी के साथ बिल्कुल समझ गए होंगे। फर्स्ट टाइम विजिट करिए, कोशिश करिए चैनल को सब्सक्राइब करने की। मिलते हैं नए वीडियो नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।